शालो मालेखिम मसी में बायो बेनों को प्रभु येश्यु में शान्तियो आजका जो हमारा वचन है वो है मरकुस उसका चौदा भाग और उसकी तीसरी आयत जहां पर लिखते है कि जब बैतनिया में येश्यू समौन कवडिये के घर बोजन करने बैठा था तबी एक स्तरी सफेद चिकनिस पटिक के एक पात्र में शुद बाल चट का इत्र ले आई उसने उस पात्र को तोड़ा और इत्र को येश्यू के सिर पर उंडेल दिया यही रेपरेंस हमें और सारी ही सूसमाचारों में मिलता है जैसे मत्थी 26 में है, लुका 7 में है, यहुना 12 में है और प्रबू आगे के वचनों में यही कहता है कि जब भी सूसमाचार कहीं जाएगा तो इस स्त्री का जिक्र वहाँ पे होगा यह क्यों इतना जरूरी है, क्योंकि यह बहुत सारी बाते यहां बताता है वो जो इत्र स्त्री ने लगाया वो बहुत ही कीमती था बताया जाता है कि 300 दिनार का वो इत्र था और तब के समय में 300 दिनार मतलब बहुत जादा कीमत होती थी उतने में वो लोग शायद 10 गुलामों को खरीज सकते थे 10 लोग उस इत्र से आ सकते थे परन्तु उस त्री ने उस इत्र में जितना खर्च किया गा वो शायद उसके पूरे जीवन की आमदनी होगी या उसकी सेविंग्स होगी या उसने अपना बहुत सारे कीमती चीज़े बेच दी होगी तब जाके वो इत्र खरीद पाई होगी क्योंकि वो इतना कॉमन इत्र नहीं था और जिस पात्र में वो इत्र था उससे जाब जाहिर होता है कि इत्र की वैल्यू जो थी वो बहुत जादा होगी क्योंकि एक हाड पात्र था कि जिसमें बहुत कीमची चीज़े रखी जा रही हो परन्तु उस तरी ने अपने खर्श का कोई विचार नहीं किया और उस तरी ने क्या किया कि प्रभु येशु के सर पे उसने पूरी पात्र उंडेल दिया प्रभु यहां कहते है कि उस उंडेलने के पीछे जब किसको दफनाया जाता है उससे पहले उसको सुगंदिया लगाई जाती है बस ये उसी का एक प्रतीक था और उस तरी के नजरिये से देखे तो वो उस तरी ने अपना सब कुछ प्रभु येशु के लिए कुर्बान कर दिया था अपना सब कुछ उसने अरपन कर दिया था प्रभु को जितना उसके पास था वो सब कुछ बलिदान कर दिया था केवल प्रबु को इत्र लगाने के लिए ये उसका वलिदान था ये उसका समर्पन था प्रबु के लिए प्रबु के प्रती जो प्यार था जो इज़त थी जो आदर था और जो उसका समर्पन था वही इस चीज से दिखाता है और शायद इस्त्री के पास अब कुछ भी बचा नहीं होगा इस्त्री को खरीदने के बाद पर इस्त्री ने ये सोचा नहीं और उसने सब कुछ प्रभू के लिए अपना नियोचावर कर दिया और परमिश्वर उससे बहुत खोश हुए क्योंकि जब अरपणों की बात आती है तो दो तरह की राय होती है जब मंदीर में लोग अपना अरपण दे रहे थे तब एक अमीर आदमी ने बहुत सारे पैसे दिये और एक बहुत बुरी और गरीब स्त्री ने बहुत थोड़े पैसे दिये पर गरीब और जो बूरी आरत थी उसके पास जो था उसने अपना सब कुछ दे दिया था और अमीर आदमी ने जो उसके पास था उसमें से बहुत थोड़ा दिया था हम कितना देते है उसके बजाए हम कैसे देते है वो जादा जरूरी चीज़ है प्रभू हमारा मन देखता है कि हम किस तरह से देते हैं क्या हम अपना सब कुछ प्रभू येशो के लिए देने के लिए तयार है क्या क्या हम जीरो हो जाने के लिए तयार है हमारा कुछ भी ना बचाए सब कुछ हम प्रभू के लिए देने के लिए तयार है क्या हमारा future और हमारा आगे का जीवन ना सोचे पर प्रभू जब सेवा का अउसर देता है तब हमारा hundred percent दे देने के लिए हम तयार है क्या हमने प्रभू को अपना जीवन दे चुक है पर वो अभी भी कई जगाओं से बहुत कठीन है, तूटता नहीं है प्रभू हमारे रिदे के बहुत सारी जगाओं पर काम नहीं कर सकता क्योंकि हमने उसको लॉक करके रखा है, बंद करके रखा है उसको हमने इतना strongly लॉक किया है कि प्रभू उसमें आना चाहता है, पर आ नहीं पाता क्योंकि हम मना करते हैं कि प्रभू यहाँ पर नहीं, इस जगे पर नहीं आप बाकी की जगाओं पर रहो पर ये जगाओं मेरे लिए खास है, ये मैं आपको नहीं दे सकता हूँ स्त्री ने क्या किया था, स्त्री ने जो पात्र था उसको तोड़ दिया या उसको क्रश कर दिया, या उसको पूरा उंडेल दिया कि जिससे पात्र के अंदर जितना भी है, जो भी है उसके आखरी बुन तक वो बाहर निकल आए हमारे रिदेयों को भी तोडने की जरूरत है जिस से उसके चूरे-चूरे हो जाए और सब कुछ हम प्रभू को दे सके अपना हर पार्ट जब हम तूटेंगे प्रभू के चरणों में हम तूटके बैठ जाएंगे जब हमारे पास कुछ नहीं होगा तब ही प्रभू हम से काम करवाएगा तब ही प्रभू हमें भरेगा तब ही प्रभू की आशिशे हम पे उन्डेल देगा जब हम तूटते हैं तब ही कुछ नया काम होता है अगर हम देखे तो यहाँ पे स्त्री ने अपना सब कुछ तोड़ दिया पूरा पात्र तोड़ दिया जिससे अंदर कुछ भी बाकी ना रहे मुसा ने जब लोगों के लिए पानी की जरुवत थी तो खड़क को तोड़के प्रभू ने उसमें से पानी निकाला था तूटना बहुत जरूरी है जब तक तूटेंगे नहीं प्रभू के चरणों में तूट जाएंगे और उसके काम को हम समझेंगे तभी जाके प्रभू हमसे काम करेगा पूरे तूट के जब प्रभू के चरणों में हमें बैठ जाएंगे जब हमारा कोई सहारा नहीं होगा केवल केवल प्रबु येशु हमारा सहारा होगा तब ही जाके कुछ बात बनेगी जब तक हमारी पसंद की चीजे हमारे पसंद की जब तक हमारे पसंद की चीजे हमारे पसंद की बाते और जो हमें सबसे जादा चहीता है वो हम नहीं चोड़ेंगे तब तक प्रभू हमें पूरी तरह से पकड़ेगे नहीं पूरे ही तूटके प्रभू के चरणों में उसकी सूती और उसका बजन जब करेंगे हम तब प्रभू हमसे काम करेगा आज क्या हम हमारा पूर्ण बजन कर सकते है क्या जिसमें कोई डिमांड नहीं हो, कोई प्रात्ना नहीं हो प्रभु से कुछ नहीं मांगे, बस प्रभु का बजन करें बस केवल एक कनेक्शन हो, हमारा और प्रभु के बीच में आसपास कोई ना हो, और प्रभु से जूट जाए यह तब ही होगा, जब हम पूरे तूट जाएंगे बंदे रहेंगे, सब कुछ अच्छा होगा, तो नहीं होगा आईए प्रभु की कुरुपा हम चाहे कि जिस तरह से उस तरी ने अपना सब कुछ प्रभु येशु के लिए दे दिया और जो उसके पास था, उसकी आखरी बुन तक उसने प्रभु के उपर उंडेल दी हम भी अपना सब कुछ प्रभु के लिए निचार कर दे हमारे रिदे में, जहां भी हमने लौक करके रखा है, जहां भी हम बहुत सक्त है वो सब कुछ प्रभु हमारा तोड़ दे, प्रभु हमें जमीन तक नीचा करे, हमें जीरो बनाए और तब हमारे आगे एक लगेगा और वो प्रभु येशु होगे, आये प्रात्ना करें एए हमारे पिता, आपके वह उसर दीजिए, कि जहां हमारे जीवन में हम पूरे तूट जाए, जहां हम ना रहे, हम अपने पैरों पे ना खड़े रह पाए, पर अप हमारे गुटनों पे आ जाए, और आपके चर्णों में पूरे ही जीरो हो जाए प्रभु, तब प्रभी एशु के नाम से, आमिन